तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कक्षा छह इतिहास पाठ नंबर ग्यारह इमारतें, चित्र तथा किताबें ये हमें क्या बताती हैं, वो हमें इस पाठ में जानने को मिलेगा। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। कहानी इंटरेस्टिंग है और भी इंटरेस्टिंग है। आपको इसको जो है आपको नोट्स, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, एमसीक्यू, ये चीजें मिलेंगी, मजा तो आएगा, लेकिन इस वीडियो में नहीं, ये आपको अलग से मिलेगी। दोनों लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जरूर से देखना, काम की है आपके लिए। अब यहाँ पे कहानी आती है इमारतों की कहानी, चित्र और किताबों की कहानी। यानी कि किताबों के अंदर क्या मिलता था इस टाइम पे, कौन सी किताबें लिखी गई, क्या चित्र मिलते थे, कैसी इमारतें बनाई गई, वो चीजें हमें देखने को मिलती है। एक कहानी आती है, छोटी सी कहानी जो कि आज भी जिंदा है, लोह स्तंभ की कहानी। ये एक खंबा है। देखो, अभिलेख लिखा लिखवाए जाते थे प्राचीन समय में, पहले के राजा अभिलेख लिखवाते, उन्हीं अभिलेखों में हमें एक अभिलेख मिला है एक लोहे के खंबे पर। उस टाइम में लोहे का जिक्र, मतलब लोहे की स्टार्टिंग हो गई थी, लोहे का प्रचलन बढ़ गया था और अभिलेख आमतौर पे पत्थरों पर मिले हैं, लेकिन यह अभिलेख हमको लोहे के खंबे पर मिला है। ये खंबा बहुत ही खतरनाक है। क्यों खतरनाक है? ये हमें मेहरौली दिल्ली में मिला है, कुतुब मीनार के के परिसर में जो है ये खंबा खड़ा हुआ है। ऊंचाई लगभग सात पॉइंट दो मीटर, वजन तीन टन से भी ज्यादा है और निर्माण इसका लगभग पंद्रह सौ साल पहले हुआ था। बाकी बातें बाद में, पंद्रह सौ साल पहले की बात है ये, जब इसको बनाया गया। और लोहे का आपको पता है, लोहे जंग लग जाता है और जल्दी ही खराब हो जाता है, लेकिन ये अजीब तरीके से बनाया है यार, आज तक इसको जंग ही नहीं लगा, ये खत्म ही नहीं हुआ इतने हजारों सालों के बावजूद भी। ये कमाल की बात है। और बहुत मतलब वैज्ञानिकों ने ना बहुत रिसर्च करी, उसके बाद में ये पता लगा कि आखिर इसको जंग क्यों नहीं लगता। कमाल की बात है, मतलब इतने हजारों साल पहले लोगों को ये पता था कि लोहे को कैसे सुरक्षित रखना है ताकि उसको जंग ना लगे, जबकि वैज्ञानिकों को बहुत सालों की मेहनत करने के बाद में ये पता लगा कि लोहे को जंग, इनके लोहे को जंग क्यों नहीं लग रहा। ठीक है, ये बड़ी कमाल की बात है। यहाँ पे जो है एक राजा का जिक्र मिलता है हमको इस लोहे के खंबे पर। राजा का नाम है चंद्र। क्या नाम है राजा का? चंद्र। हुआ होगा कोई छोटा मोटा राजा जो हमें ज्यादा देखने को मिलता नहीं है, लेकिन हाँ जिक्र मिलता है इस राजा का। उसके अलावा जो है यहाँ पे हमें स्तूप मिलते हैं, जो कि बहुत ही खतरनाक चीज है। क्या मिलते हैं? स्तूप। ये स्तूप होते हैं टीले, ईंटों के टीले। ऐसे नहीं ईंटें फेंक दी, नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं, कमरे बने हुए मिलते हैं। इसमें देखो एक चीज तो जरूरी है, पेंटिंग, पिक्चर्स आपको जो दिखाई जाएंगी बार बार, बहुत सारी हैं, मतलब भर भर के हैं, और सारी चीजें जब दिखाऊंगा ना समझ में भी आएंगी वो चीजें। देखो ये जो स्तूप है ना, अब ये स्तूप या तो गोल बनाए जाते थे, कई बार इस तरीके से बनाए जाते, ये ईंटों का ना एक संरचना बना दी जाती जिसके अंदर बैठने की या फिर पूरा एक कमरा सा बना होता, बाहर से वो गोल या फिर अलग अलग आकृति उनको दी जाती थी, ठीक है, अंदर एक पूरा जगह मिलती थी। यहाँ पे बताते हैं स्तूपों के चारों ओर परिक्रमा करने के लिए एक वृत्ताकार पथ बना होता था, यानी कि ये ज्यादातर जो है ना मंदिर या फिर कोई भी जो है धार्मिक चीजें जो है वो बनाई जाती थी इस टाइप से, और उनके चारों तरफ से रेलिंग वेलिंग लगा के और इसमें चक्कर लगाते, जैसे कोई भी मंदिर होता उसके चक्कर लगा के नहीं आते क्या, वैसा ही सीन इन्होंने कर रखा था। इस रास्ते को जो है रेलिंग से घेर दिया जाता था जिसको वेदिका कहते हैं। और ये जो स्तूप थे ना ये एक ही बार में नहीं बनाए जाते थे। हमें जैसे ही हमने कार्बन टेस्ट किया हमें ये पता लगा कि इनकी कुछ चीज़ें तो जो ईंटें हैं वो बहुत पुरानी हैं, लेकिन ये जो रेलिंग है ना ये बाद में लगाई गई, किसी दूसरे राजा ने बाद में कुछ 200-500 साल के बाद में लगवाई होंगी, ठीक है। तो ये सीन रहता था, मतलब राजा इनके ऊपर विकास करते रहते थे इनका। अब यहाँ पे जो है आगे देखते हैं, यहाँ पे हमें जो है कुछ पहाड़ी इलाके, पहाड़ों के अंदर जो है जैसे ये पहाड़ हो गया पूरा आपका, तो इस पहाड़ के अंदर बहुत सारी गुफाएं मिली है। अब गुफाएं तो हमें बहुत मिली है, बहुत सारे इलाकों में मिली है, क्योंकि ये जो है काम आती थी लोगों के, जो बौद्ध धर्म के या फिर जैन धर्म के जो लोग थे ना, जो घूमते फिरते रहते थे, उन्होंने विहार बनवाए थे और विहार में ज़्यादातर गुफाएं ही मिली थी हमको देखने को। लेकिन ये गुफाएं कुछ खतरनाक थी, इनके अंदर हमको कुछ चित्रकारी देखने को मिली, जो कि जिनका जो पेंट था ना वो बहुत पुरानी थी वैसे तो, लेकिन उस टाइम के जो पेंट थे वो आज तक भी कमजोर नहीं हुए, वो अभी भी आपको बिल्कुल साफ सुथरे दिखाई पड़ते हैं। और उनको देखने के लिए वहाँ पे शायद से उन्होंने मसालों का इस्तेमाल किया होगा, ये मसाले खाने वाले नहीं, आग, आग का इस्तेमाल किया होगा, जैसे वो लकड़ी सी होती है ना, आग लगी होती है उसमें, उसको मसाल बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें बहुत सारी पेंटिंग्स देखने को मिली है, शायद उन्होंने किसी ने बना दी होगी, किसी का नाम पता नहीं है, बस बना के चलता बना। जैसे मैं आया यहाँ पे कुछ पेंटिंग कलाकारी करी और चलता बना, तो किसको पता मैं कौन हूँ, मैं तो चला गया। अब, अब तो शायद एक दो महीने, दो महीने के बाद पता लग जाए, छानबीन करोगे तब भी। और वो तो बात ही हजारों साल की है, पता ही नहीं कौन लिख के भाग गया, ठीक है, कौन छाप के भाग गया। और हाँ, इसके अलावा जो है यहाँ पे मंदिरों की बात आती है, ये बात चली रही है स्तूपों की, तो यहाँ पे मंदिरों के अंदर हमको एक जगह देखने को मिलती है जिसको मंडप बोला जाता है। ये मंडप विवाह वाला मंडप नहीं होता, यहाँ पे जो है क्या होता है, ये एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर लोग इकट्ठा होते हैं, यानी कि कुछ भी कार्यक्रम हो रहा होता है, लोग जहाँ पे इकट्ठा होते हैं ना, तो उसको मंडप बोला जाता था, ठीक है। तो ये ऐसी जगह भी हमें देखने को यहाँ पे मिली है। उसके अलावा महाबलीपुरम और एहोल जो है यहाँ पे हमें बहुत ही खूबसूरत, एहोल आपको पता है पिछले पाठ में भी पढ़ के आए थे, ठीक है। उसके अलावा जो है कई बार जिक्र आया, एहोल जो है ना एक बड़ा व्यापारिक केंद्र था, बहुत सारे मंदिर थे यहाँ पे और बहुत ही खतरनाक, मतलब बोले तो बहुत ही खूबसूरत मंदिर यहाँ पे बनाए गए थे।
और ये अब बताते हैं कि स्तूप और मंदिर किस प्रकार बनाए जाते थे। ये जो स्तूप बनते, यानी कि स्तूप क्या होते थे, जो बौद्ध धर्म वाले या जैन धर्म वाले जो लोग थे वो इस्तेमाल करते थे इनका। और उसके अलावा जो मंदिर थे वो कैसे बनते थे, सीधी बात है, सस्ता चीजें कुछ थी नहीं, पत्थर उस टाइम पे भी महंगे थे, तोड़ने का खर्चा, मजदूरों का खर्चा, खर्चा इतना ज्यादा था कोई आम नागरिक उसको बनवा नहीं सकता था। इनको बनवाने का जो खर्च था वो शाही खजाने से जाता, यानी कि राजा या रानियां ही उनको बनवाया करते थे। अब ये राजा रानी की मर्जी, बनवाना है तो बनवा, नहीं तो नहीं सही। अब बनवा दिया तो मेहरबानी हो जाएगी, लोग थोड़ा बहुत घूम फिर आएंगे उस जगह पे, तो ये रहता था। उसके अलावा जो है कुछ आम नागरिक जैसे किसान या फिर पशुपालक, ये जो है थोड़ा बहुत जो है योगदान देते थे अपना, ठीक है। जैसे अब मान के चलो भारत में कोई मंदिर बन रहा है, ठीक है, मंदिर पे खर्चा आएगा हजारों करोड़ रुपए का। अब ऐसा तो है नहीं कि लोग इकट्ठा कर करके कर करके उसको बनवा रहे हैं, नहीं, सरकार पैसा देगी उसका पूरा, उसके बाद में लोग चाहे तो अपना योगदान दे सकते हैं, वो सीन रहता था। लेकिन ऐसा होता नहीं है एक्चुअली में, एक्चुअली में चंदा चंदा खेलते हैं भारत में तो। अब यहाँ पे ये सीन था कि राजा या रानियां ही बनवाती, बाकी अगर किसी का मन कर रहा है तो कोई दरवाजा बनवा दिया किसी ने, व्यापारियों के संघ ने मिलके बहुत बड़े ने, तो ऐसा सीन उस टाइम पे रहता था। अब बात आती है चित्रकला की। चित्रकला जो है बौद्ध भिक्षुओं ने बनवाई थी, बहुत ज्यादा चित्रकलाएं हमें देखने को मिली है उनकी, ठीक है। ये तो चित्रकारी की बात मैं बता ही रहा था, इन गुफाओं में मिली है। अब आती है, देखो हमने इमारतों के बारे में जान लिया, इमारतों का मतलब यहाँ पे स्तूप और मंदिरों से है। चित्रकारी के बारे में जान लिया जो गुफाओं में मिली है हमको, बौद्ध धर्म के भिक्षुओं ने शायद से बना दी होगी। आखिरी चीज रह गई है वो है किताबें। देखो चैप्टर में कुछ समझ में आया, कहानी नहीं है, कुछ नहीं है, बहुत आसान सा चैप्टर है यार ये, किताबें बच गई है बस। अब ये किताबें बहुत महत्वपूर्ण थी। ये बात है लगभग 1800 साल पहले की, जब ये खंबा भी नहीं बना था, लोहा स्तंभ भी नहीं बना था, उससे भी साल, कुछ 200-300 साल पहले की एक प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य है शिल्पदकारिम की रचना इलांगो नामक कवि ने करी। अब ना तो आपको कवि याद रहेगा ना किताब याद रहेगी, फिर क्यों पढ़ रहे हैं हम, है ना। देखो बस ये बात याद रखना कि 1800 साल पहले कवियों ने रचना करनी शुरू कर दी, किताबें लिखनी स्टार्ट हो गई थी। इसमें जो है बताते हैं कि कोवलन नाम के एक व्यापारी की कहानी है। देखो ये एग्जाम्स में नहीं पूछी जाती ऐसी चीजें क्योंकि याद रहती नहीं है। वह पुहार में रहता था, पत्नी कन्नगी की उपेक्षा कर वह एक नर्तकी से प्रेम करने लगा। बाद में वह कन वह और कन्नगी पुहार छोड़कर मदुरई चले गए। वहां पांड्य राजा के दरबारी जोहर जोहरी ने कोवलन पर चोरी का झूठा आरोप लगाया और उसे मौत की सजा सुना दी। अब जो उसकी पत्नी थी ना, देखो एक नर्तकी के साथ भाग गया था वो तो, तो जो उसकी पत्नी थी ना कन्नगी, उसने जो है मतलब वो अपना दुख प्रकट कर रही थी कि मेरे पति को जो है ये सजा दी है, प्राण दंड जो है दे दिया गया है।
तो उसके अलावा जो है यहाँ पे एक और जो है तमिल महाकाव्य है मणिमेखलई, ये जो है 1400 साल पहले सत्यनार द्वारा लिखा गया। इसमें कोवलन और माधवी की बेटी की कहानी है। देखो 1800 साल पहले वाले में कोवलन की और उसकी पत्नी की कहानी है। यहाँ पे कोवलन और माधवी, ठीक है, उसकी माधवी कौन है, वो जो नर्तकी के साथ भागा था, ठीक है, उसकी जो मतलब उनकी संतान जो हुई उसकी कहानी है, यानी कि शायद वो जिंदा बच गया होगा। वैसे 1400 साल पहले यार 400 साल का गैप कैसे हो जाता है, कोई लॉजिक है क्या, समझ में नहीं आया। मतलब 400 साल के बाद उसकी कोई कहानी लिखी, उसकी बेटी की कहानी, ठीक है, उसके प्रेम के बाद में, जो कि ये रचना जो है हुआ क्या था, ये जब रचना लिखी तो उसी टाइम पे थी, लेकिन गुम हो गई थी, गुमशुदा हो गई थी, पता ही नहीं लगा इसका। और जब पांडुलिपियां इसके मतलब 200-300 साल के बाद ये दोबारा मिली थी, मतलब किसी ने लिख दी तो जैसे कहानी चल रही होती नॉर्मल चल रही थी, ठीक है, किसी ने लिख भी दी, लेकिन उसके कुछ कागज के पन्ने गुम हो गए, वो पन्ने लगभग 300-400 साल के बाद मिले हैं, इस वजह से ये कहानी 400 साल के बाद पब्लिश हुई, लोगों के सामने आई, ठीक है। आप भी सोच रहे हो यार मतलब एक बंदा 400 साल तक जिंदा कैसे रह गया, ठीक है, तो ये सीन हुआ था। उसके अलावा इस दुनिया में आपने पुराणों के बारे में पढ़ा, वेद, वेद तो स्टार्टिंग में पढ़े हैं ना, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद। तो यहाँ पे उसके साथ साथ कुछ किताबें थी जिनको हमने पुराण का नाम दिया। क्या नाम दिया? पुराण। पुराण के अंदर क्या था, भगवान जो है ना, देवी देवता, भगवान विष्णु, शिव, महेश, दुर्गा, इनकी पूजा की विधियां लिखी होती, इनके बारे में इनकी जीवनी लिखी होती, इनकी कहानियां लिखी होती, ठीक है। तो वो सारी चीजें हमें इनसे जुड़ी सारी चीजें पुराणों के अंदर देखने को मिलती है। अब यहाँ पे और भी है, महाभारत, रामायण, है ना, उस टाइम पे लिखी गई थी, तो वो भी पुराण है। उसके अलावा जो है वेद लिखे जा रहे थे, ये उसी टाइम के आसपास ये कहानी, ये किताबें लिखी गई थी। अब ये जो पांडव कौरवों पांडव का युद्ध हुआ महाभारत में, इसका एक, एक ही उद्देश्य था, जो राजधानी थी उनकी हस्तिनापुर, उस पर नियंत्रण करना, उसी के लिए इतना बड़ा युद्ध लड़ा गया। पुराणों और महाभारत दोनों को ही व्यास नाम के एक ऋषि ने संकलित किया है। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। ऋषि का नाम क्या था? व्यास। ये बहुत प्रसिद्ध मुनि हुए हैं, ऋषि हुए हैं, जिसने पुराण भी लिखे और उसके साथ साथ महाभारत की पूरी कहानी लिखी। महाभारत में भगवत गीता भी है, वो सारी एक ही राइटर ने लिखी है, एक ही कवि ने लिखी है, उसका नाम है व्यास। उसके अलावा जो है वाल्मीकि ने रामायण लिखी। रामायण जो है आपकी किताब जो है बालराम कथा, उसको पढ़ना, उसमें पता लग जाएगा राम की पूरी कहानी, वो रामायण का ही हिस्सा, मतलब हिस्सा क्या पूरी रामायण ही है वो ऑलमोस्ट, ठीक है। तो वो चीज़ है आपको। अब यहाँ पे कहानी, कहानी दी जाती थी, है ना। चलो एक कहानी सुनाता हूं आपको, आपकी बुक में है वैसे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बंदर राजा की कहानी। एक बार एक बंदर था, बंदरों का राजा, उसके अंडर में मतलब उसके मतलब राजा था ना, उसके नीचे जो बंदर थे, मतलब सेना बोल सकते हो बंदरों की, तो वो थे लगभग अस्सी हजार। कितने थे? अस्सी हजार। वो एक पहाड़ पे रहा करते थे, अस्सी हजार बंदर और उनका एक राजा।
एक दिन क्या हुआ, उनके मतलब एक दिन नहीं हुआ, वो उससे पहले थोड़ा सा कंसेप्ट समझाता हूँ। एक पेड़ था वहां पे, आम का पेड़, और वो इतना मीठा आम का पेड़ था, वो पूरी धरती पे कहीं भी नहीं था। बंदरों का राजा उस पेड़ से फल तोड़ के खाया करता, जिंदगी मजेदार थी, खुश थी। एक दिन एक फल नदी में गिर गया। राजा नहा रहा था, बंदरों का राजा नहीं, असली वाला राजा, इंसानी राजा, वो बहुत दूर था कहीं, ठीक है, वाराणसी में, पहाड़ी इलाके से वो फल बहता बहता आ गया। राजा ने उठा के उसको चखा तो पता लगा भाई जिंदगी का आनंद मिल गया उसको। और अपने जो भी माली थे या फिर जो भी थे फलों की देखभाल करते, उनको बोला मुझे तो ये वाला पेड़ ढूंढ के दो। निकल पड़े तलाश में, आखिरकार उन्होंने उस पेड़ को ढूंढ निकाला। अब उसने मतलब भर पेट फल खाए, संतुष्ट हो गया राजा, खुश हो गया बिल्कुल। लेकिन रात को जब वो विश्राम कर रहा था, उसने देखा बंदर भी ये आम के फल खा रहे थे। उसने हुक्म सुना दिया कि सारे बंदरों को मार दिया जाए। सोच रहे हो, अस्सी हजार बंदरों को मार दिया जाए। ये बात राजा, बंदरों के राजा तक पहुंच गई। बंदरों के राजा ने क्या किया, एक पुल बनाया, नकली वाला पुल, मतलब लकड़ियों से बांध बूंद के, और अपनी पूरी सेना को नदी के पार उतार दिया। और उस पुल को ऐसे गाड़ा वाड़ा नहीं, उसको खुद पकड़ के रखा, क्योंकि वहां पे जगह ही नहीं थी गाड़ने की कुछ। तो जैसे भी था उसने अपनी पूरी की पूरी जो मतलब सेना थी, या फिर सेना तो क्या ही बोले उसको, ठीक है, उसके जो साथी थे बंदरों के, मतलब अस्सी हजार जो साथी थे बंदर थे जो, उसने उस पुल को पकड़ के रखा और वो सारे उतर के गए उसके ऊपर से। अब वो इतना थक चुका था कि उससे अब खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था और वो वहां पे थक के गिर गया। राजा ने सारी घटना देखी और उसके बाद में उसको बचाने की कोशिश करी उस बंदरों के राजा को, लेकिन बचा नहीं पाया। उसके बाद में उसको एक सम्मान पूर्वक श्रद्धांजलि दी, लेकिन अगर वो राजा वहां जाता ही नहीं तो वो जिंदगी मस्त चल रही थी। ये थी कहानी बंदर राजा की कहानी। इस तरीके से इस कहानी का अंत हो गया। बुरा लगा या अच्छा लगा वो आप कमेंट्स में बताना। अब आती है यहाँ पे विज्ञान की पुस्तकें। हमने पिछले पाठ में पढ़ा था कि समुद्रगुप्त जो राजा था ना, उसके दरबार में कोई राज मतलब सेनापति या मंत्री था जिसका नाम था आर्यभट्ट। ये जो है खगोल शास्त्री था, जो आसमान चांद सितारों के बारे में जानता था, जानना चाहता था, बहुत सारी चीजें थी। ये वो था जिसने बताया कि दिन और रात पृथ्वी के घूमने की वजह से बनते हैं। उसने जो है पृथ्वी की परिधि, व्यास, इनको नापने की भी विधि ढूंढ निकाली और जो कि आज के समय के बिल्कुल बराबर है। शून्य का आविष्कार इसने कराया। शून्य समझ रहे हो ना, ये वाला चिन्ह दिया है, आविष्कार तो क्या ही करेंगे इसका। इसका जो है पहले जो कुछ और चिन्ह यूज होता था, लेकिन बाद में ये जो शून्य आप देखते आ रहे हो ना पुराने टाइम से मैथ में, तो ये जीरो शून्य ये इसी ने दिया था, ठीक है।
अब ये थी कहानी इस पूरी किताब में, लेकिन इसके अलावा एक और चीज थी। आप ये किताब पढ़ते हो, ये नहीं दूसरी किताब पढ़ते हो, लेकिन वो कागज की बनी होती है। कागज की कहानी है, छोटी सी कहानी है, मजेदार है। इसका आविष्कार हुआ था चीन में बहुत हजारों साल पहले, लगभग 1900 साल पहले की बात है। कब की बात है? 1900 साल पहले की। यहाँ पे एक बंदे ने इसका आविष्कार कर दिया। ये चीज लोगों से छिपा के रखी गई कि कैसे कागज बनाया गया, उसके ऊपर लिखते वो उनका प्रचलन हो गया, लेकिन लोगों को, दूसरे देश वालों को नहीं पता था, लेकिन कहीं ना कहीं से लीक हो ही जाती है। ये लीक हो गया लगभग 500-600 साल के बाद में दूसरे देश वालों को पता लग गया ये कैसे बनता है, और उससे फिर तीसरे चौथे और ऐसे करते करते पूरी दुनिया को कागज का पता लग गया, जो कि जिसको 1900 साल पहले छिपाने की कोशिश की गई थी जिस आविष्कार को, क्योंकि इनको पता था ये चीज़ आपकी जिंदगी दुनिया बदल देगी, तो इसीलिए इन्होंने इसको छिपाने की पूरी कोशिश करी, लेकिन उसमें नाकाम हो गए। अब ये थी कागज की कहानी, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चैप्टर बहुत ईजी था, ज़्यादा कुछ था भी नहीं चैप्टर में रटने को। इससे मतलब पेंटिंग वेंटिंग तो ज़्यादा थी वो मानता हूँ मैं, लेकिन मज़ा आया होगा आपको चैप्टर समझने में। चलो वीडियो एंड करते हैं। मैं कवर करने वाला हूँ class 6, 7, 8, 9, 10, 11 और ट्वेल्थ क्लास की सभी सब्जेक्ट की वीडियोस हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में घंटी दबा लेना, ताकि कोई अपडेट हो आपके काम का हो तो आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।